हेलो दोस्तों मेरा नाम है रूपेश और आप सभी के स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो पर कवर करेंगे करेंट अफेर प्लस एंड बहुत सारी महत्पूने न्यूपतियां जो की वर्तमान में चेनित हुए हैं साथ ही पूर टॉफिक कवर करेंगे 50 MCQ देखने वाले हैं हम आपके आप यूट्यू पोस्चन में साथ ही अगामी परिच्छों में आने की संभावनाएं बढ़ जाती है इसका पीडियाप आपको मिल जाएगा और नई स्टूडेंट है या पहली बार आए हैं चैनल पर तो सस्क्राइब वर लाइक करके रख तो बहुत सारे महत्पूर्णा निउप्तियां देखेंगे जो की सीजी व्यापाम, पीएसी, रेलवे, एससी जितने भी एक्जाम होते हैं उनमें काफी इंपोर्टेंट है या अगामी एक्जाम में 5 से लेकर 10 नंबर के अंतरगत आपको देखने को मिल सकता है अगर जो ल आपडेटेट वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं ज्यादा देरी नहीं करते हुए आज का टोपिक इतना महत्ता पूर्ण है कि आने की संभावना बहुत ही जादा बढ़ जाती है देखे अगस्त 2022 तकी निव अपडेटेट हैं जितने भी अभी हुए हैं तो निव करेंट अफेर देखेंगे और आज के कोश्चन रहेगा 50 एम सीक्यूर है जो की अगामी एक करते हैं तो आज का पहला प्रस्न है आपका भारत के देश के नए राष्ट पति कौन बने तो दिखिए जो भारत देश के नए राष्ट बने हैं द्रवपदी मुर्मुजी है वह भी पंद्रवा ठीक है इसको नोट कर लिजेगा मैं आपको बहुत ही अच्छी कॉन्टेट देने के तयार में हूँ और पीडियाप पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब करके रख लिजेगा इसका पीडियाप आपको थोड़ी दिर में ही मिल जाएगा ठीक है चलिए देखिए यहाँ पर देखिए जो हुआ है तो इसका पूरा डिटेल जान लेते हैं कि राष्ट प जीएगा वह भारती जन्त पाल्टी का सदस्ट हैं कौनसी जन्त पाल्टी का भारती जन्त पाल्टी का ठीक है इसके बाद है वह आदिवासी समुदाय से संबंदित पहली वेक्ति है कौनसी आदिवासी देखिए एक्जाम में घुमा घुमा कर प्रस्ण पूछता है सदिक्षक की तयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बेस्ट अक्लासेस होगी साथ ही सीजी व्यापम पीएसी रेलवे अधर्स एकजाम के लिए काफ इंपोर्टेंट है ठीक है यह करेंट फेर प्लस अगामे एकजाम में जीके जीएस के लिए कोश्चन है देखिए राष्ट पति देवी के अपाद दूसरी महिला है ठीक है जितने भी वर्तमान में चैनित हुए हैं उनका करेंट फेर देखेंगे काफी इंपोर्टेंट है एकजाम मेहने के चांसेस बढ़ जाती है आपका भारत देश के नए उप्राष्ट पति कौन बने है देखिए अब जो भारत पूछा जाता है मैं आपको बताऊंगा ठीक है देखिए जो उप्राष्ट पति बने है वो जगतीब धन करती है और कौन से करम के बने है तो चवजुवे करम के बने इसको नोट कर लिजेगा एक्जाम में पूछ सकता है ठीक है जितने भी विग्जाम की तयारी कर रहे है उनके लिए बेस्ट क्लासे सा देखिए अब यह उप्राष्ट पति है तो इनका पूरा आपको मैं डिटेल बताऊंगा जगतीब धनकड यानि कि जन्म 18 मई 1999 यानि कि एक भारती राजनितिग्य है जो भारत के निर्वाचित चवद्वे उप्राष्ट पति है उन्हों ने इसको नोट कि लिजेगा ठीक है इसको नोट के लिजेगा थीक है इसको नोट कि लिजेगा सा ध्यक है बारती जफ़न्डप पती से कितने कोश्चन बर रहे हैं इसको नोट करती हुए चलिएगा ठीक है और उन्होंने 2022 का चुनाव 74.37% वोटो के साथ जीता है तो इसको भी नोट का लिजेगा ये वाला स्थान को या फिर इसका पीडियाप में आपको थोड़ी देर में करा दूँगा तो जब्सक्राइगा पॉटो के साथ जीता है तो यह जो उपराष्ट पति यह जगतीब धनगर भी चयुद्व करम के तुर पर आश्ट कौन बरनें इसको नोट कर लिजेगा काफी इंपोर्टेंट है इसके बाद देखेंगे तीसरा नेस्ट कोसटन है जो काफीपोर्टेंट जितने भी वरतमान में चैनित हुएं जो वरतमान की घटनाए हैं उनको मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है तीसरा है आपका न्याय मुर्ती एनवी रमन्ना के बाद देश के नए मुख्य नदिस कौन बनने वाले हैं आपका उदाय ay omes ललीट जीक है तो आपका उदैय रमन्ना तीसनरा के थीक है पहले कोन थे एनवी रमन्ना जी थे ओक अब ही है नयाय मुर्ती एनवी रमन्ना थीक है उसके देश के नए मुख्य नाधिस बनने वाले तो इसको नोट कर लिजेगा काफी इंपोर्टेंट है एक्जाम में आ सकता है जो लोग व्यापम प्येसी जितने भी एक्जाम के तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मोस्ट आयम पी कोस्चन है उदय उमेश लली ठीक है 29 करम के त इसको नोट कर लिजेगा इंपोर्टेंट कोस्चन है यह वाला यहां से एक्जाम में आ ही सकता है और वो दो महिने यानि की दो हपते यानि की कुल्पा छत्तर दीन तक सुप्रिम कोट की अगवाई करेंगे यानि कि इसका मतलब है कि 65 दिन तक ही अपने पत को सम्हाल सकते हैं साथ ही इसके बाद ही रिटायर्मेंट देना पड़ता है तो इसको नोट कर लिजेगा वो दो महिने यानि की दो हपते यानि की कुल्पा छत्तर दिन तक सुप्रिम कोट में अगवाई करेंगे साथ ही जश्टिस यू यू लली 9 न देखे काफी इंपोर्टन है यहां में आने की संभावना बढ़ जा दिया है यहां से आप नोट किजेगा 50 मुखे नयादिस के रूप में जश्टिस डिवाई चंद्र चूर्ण पद सम्हालेंगे कौन सम्हालेंगे कि चंद्र चूर्ण पद सम्हालेंगे साथ जश्टिस ठीक दोशाल यानिकि 10 नमबर 2025 तक इस पद पर रहेंगे इसको नोट का लिजेगा 10 N. 25 तक पद पर रहेंगे ठीक है चलियर निश्ट कोसिशन है आपका राज्य के नय सभवापति कौन है तो जो राज्य के नय सभवापति है ठीक है राज्य के नय सभवापति है जगदीब धनकरदी है देखे अब नय सभवापति के बात करें तो ये नय सभी बनते हैं वो उपराष्टपति ही होते हैं थीक है, नोट का लिजेगा, यह उप्राश्ट पती ही होते हैं, अब देखें, जगदीब धनकर की युदार की बात करें, तो यह 11 अगस्त को गुरुरुआर को उप्राश्ट पति पद की सपत लेकर क्यारभाल समझालेंगे, कब समझालेंगे, 11 अगस्त में, ठीक है, और दे एक्जाम में कई बार पूछा गय है पीएसे व्यापम में तो अक्सर पुछे जाने बाले ही प्रसन है ठीक है जिस मत ले चुके हैं ठीक है और आज हमारा फंदरगस्ट है ठीक है आज हमारा पंदरगसा है स्वतन्तरता दिवस ठीक है देश के उप्राश्टपति राज्यसभ का पदेनसवपती होता है इसको नोट कर लिजेगा मैं बाहर बाल बोर रहा हूं इसको यहां से एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है नेस्टा कोश्चन है आपका वर्तमान समय में नए मुख्य चुनाओ आयुक्त कौन बने हैं तो देखिए वर्तमान समय में नए मुख्य च तीका रहा हूं कि आप लोग उसको देखकर समझ सके और याद कर सके ठीक है राजीव कुमार कौन से क्रम के हैं तो 25 क्रम के हैं तो जली दिखें यहां पर इसके बादें बात करें, तो भारती मुख्य चुनाव आयूख्त, भारती मुख्य चुनाव आयोख्त का प्रमूख होता है, सांति भारत के सोतंत्र एम निस्पक्षरूप से राष्ट और राज्य का चुनाव करवाने का उत्तरदाई होता है, ठीक है दोस्तों ठीक है वरतमान मैं डीटेल इसली ही बता रहा हूं देख़ेई वरना मैं आपको आपजक्ट कोशन डाइक्ट करवा चुका होता मैं लेकिन इसलिए आपको करा रहा हूं कि आपको सभलता मिले ठीक है वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजूकुमार है देखिए मैं सब भी कोस्टन आपको करा रहा हूँ यहां से एक्जाम में प्रस्ण बनते ही है यह चांसेज बहुत ज़्यादा बनते हैं यहां पर आने के संभावना ठीक है यहां अन्य दो निर्वाचनायुक्त राजियुकुमार अनूप चंद्रपांडे है इसको नोट का लिजेगा काफी इंपोर्टेंट है ठीक है इस पॉइंट को नोट का लिजेगा यह वाला वर्तमान में भारत के मुखे निर्वाचनायुक्त राजियुकुमार है साथ ही दो निर्वाचनायुक्त राजियुकुमार और अनूप चंद्रपांडे जी हैं दोस्तों आज से हम यूटूब चैनल पर ठीक है हमारे यूटूब चैनल पर यानि की 15 अगस्त से नया बेच प्रादम हो गया है क्रेस कोर्स के साथ ठीक है चात्रवास अधिक्षक सीजी व्यापम की तैयारी के लिए आज से यानि कि 15 अगस्त से गणित की क्लास स्टार्ट हो चुकी है साम पांच बजे की बेच लगेगी एक घंटे का महासंगराम रहेगा जो की एसे सी रेलवे व्यापम जितने भी एकजाम में आयुए प्रस्न है उसको स्वाल्व करेंगे ठीक है और उसके गणित के जो प्रस्न कराऊंगा वह एकजाम में आने के चांसे बहुत ज्यादा बढ़ जाती है ठीक है इसके अब आद देखेंगे इस नेस्ट कोस्चन है आपका भारती रिजर बैंक यानि की आरबियाई के गवर्नर कौन है तो भारती रिजर बैंक आरबियाई के गवर्नर सक्ति कहां अंदास जी है वो कौन से करम के हैं तो वो है 25 करम के है इसको देख लिजेगा जो की सक्ति का अंदाज जी है rbiy के गवर्नर है तो दिखे यहां पर भारत को नियंतरी करता है थीक, इसको नोट करती पुप्चनाव बने हैं वह आरके गुप्टजी हैं कौन है आरके गुप्त जी है देख लिजे यहां पर आरके गुप्त जी है ठीक है इसके बाद नेस्टा है आपकाài नेये नियंत्रक महालेखा परिख्षक यानि की CAG कौन बने है जो CAG है वो गिरिष चंद्र मुर्मजी बने है तो कौन से क्रम के बने है तो देखे ये चवधुवे करम के बने है कौन से क्रम के बने है चवदुवे क्रम के बने है ठीक है नए नियंत्र के महालेखा परिछक C A G ठीक है इसको नोट करती हुआ चलिएगा जो C A G बने है गिरिश चंद्र मुर्मुजी बने है आप देख सकते हैं यहाँ आपको इस्क्रीन पर चित्र भी दिखाई दे रहा होगा एक गिरिश चंद् सिनपति कौन है तो वर्तमान समय में देश के सरवच्च सिनपति द्रवपति मुर्मुजी है आप देख सकते हैं मैं इसलिए आपको इस्क्री में दिखा रहा हूँ चित्र दिखा रहा हूँ ताकि आपको इस चित्र समय याद हो जाए ठीक है द्रवपति मुर्मुजी है व सकते हैं आपको पताया गया है नए दर्फ सेना का अद्ध्यक्षी ठीक है रदुनी के लिए वतOST लिए मेंको आने के चांसे बहुत ज़्यादा निशन कर लोगते लिए है लिए बढ़ जाते हैं दोस्तों ठीक है टरून कपल है ठीक है कौन है तरून कपूर जी है देखिये यहाँ पर इस्क्रीन पर आपको दिखा भी दिया गया है प्रधान मंत्री के नए सलाकर तरून का पूर्जी है ठीक है ऐसी रिलेटेड वीडियो देखने के लिए दोस्तों मेरे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करके रख लीजेगा डेली आपको क्लासस कराय जा रही है बहुत ही इंपोर्टन कोस्चन आपको करा रहा हूँ जो की आने की संभाना बहुत ही जादा बढ़ जाती है दोस्तों ठीक है तो वीडियो को सस्क्राइब कर लीजे साथ ही बिल आइकन की घंटी को और पर सेट करके रख लीजेगा और लाइक करते हुए चलेगा ठीक है दोस्तों जितने भी वीडियो को लाइक करेंगे उसी के पास स आपको बता दिया गहूं चित्र समय तो याद कराते चल रहा हूं विनय मोहन क्वात्रा जी है ठीक है वरतमान समय में नए विदेश सजीव ठीक है इसके बाद देखेंगी नए मुख्य आर्थिक सलाकर कौन बने जो आर्थिक मुख्य सलाकर है वो आपका अनंत नागे स्व ठीक है उसके बाद भारत सरकार के प्रधान वैज्यानिक सलाकर कौन बने है तो भारत सरकार के प्रधान वैज्यानिक सलाकर अजय कुमार सूद बने है आपको इसक्रीन पर भी दिखा दिया गया है नोट करते हुए चलेगे दोस्तों मैं आपको बार बार बोर रहा हूं या काम दिलाने से पहले एक बार वीडियो को देख लेना ठीक है यहां से आपके पांच से दस नंबर के कोस्चन बनते ही है इसके बाद वर्तमान समय में इंटेलिजेंट ब्यूरो यानि कि आई बी के निर्देशक कौन है तो दिखे जो आई बी के निर्देशक है तपन कुमार जी है ठीक है यह आप देख सकते हैं चित्र में तपन कुमार डेका जी है यह वर्तमान समय में इंटेलिजेंट ब्यूरो के निर्देशक है ठीक है इंटेलिजेंट यानि कि आई बी कि इसके बाद वर्तमान समय में रिचर्ड एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुक कौन बने हैं तो ये सामंत कुमार गोएल जी बने है आप देखे यहां पर इसका चित्र भी देख लीजेगा और याद करते हुए चलिएगा ठीक है राश्टी जाच एजेंसी यानिकी एन आई ए के महानिदेशा कौन बने है तो दिनकर गुपता जी बने है ठीक है दिनकर गुपत जी बने हैं ससस्त्र सीमा बल याने की एस एस बी के नए महानिदेशा कौन बने है जितने भी कोश्चन करा रहा हूं दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट है एकजाम में आने के चांसे बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं बहुत सारी निक्तियां आपको मैं बताने वाला तो चैनल को क्या करोगी दोस्तों हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करके रख लिजेगा ठीक है एस एल थावसें ठीक है क्या है एस एल थावसें जी जो ससस्त्र सीमा बलके महानिदेशक बने हैं इसके बाद केंद्रिय अद्योगिक सुरक्छबल यानि की CISF के नए महानिदेशक कौन बने हैं तो देखें जो CISF के महानिदेशक बने हैं वो सील वर्धन सीहजी बने हैं ठीक है देखें चीत्र में ये कौन है सील वर्धन सीहजी हैं जो की अध्योगिक सुरक्छबल के महानिदेशक बने हैं इसके बाद है आपका रेलवे सुरक्छबल सेव यानि की RPSF के नए महानीदेशा कौन बने है? तो वह संजय चंदर जी बने है ठीक है इसके बाद देखेंगे निती आयो के नए CEO कौन बने है ? तर निती आयो के नए CEO परमेस्वर रम अयर जी बने है देखे यहां पर इस्क्रिन पर उसका चित्र भी दिया गया है मैं आपको बता दिया हूं निती आयो के सीयो कौन बने है तो आपके परमेश्वर अईयन जी बने है ठीक है इसके बाद संग लोग से वह आयो ज्यानी की यूपीएस्टी के नए अध्यक्ष कौन बने है ठीक है मनोज सोनी बने है जो कि संग लेक्षव आयो के अध्यक्ष है इसको एक बार अच्छे से देख लीजिए गए दोस्तो यहां पर यूपीएसी के नए अध्यक्ष्ट्टर बने है ठीक है इसके बाद देखें रेलवेव लोट के नए अध्यक्ष एवम सीयो कौन बने है तो नोट करते हो चलिएगा दोस्तों जो की SSE Group D के लिए बहुत ही important है फेस्टू के लिए यहां पर NTPC railway जितने भी एक्जाम के तयारी कर रहे हैं उसके लिए काफी important है railway boat के नया धक्ष कौन है तो एक बर्यात कर लिजिएगा साथ में दोर आते हुए चलिएगा विनयकुमार त अध्यक्ष कौन बने है तो देखे हाल ही में अभी CB के नया ध्यक्ष कौन बने है तो माधवी पूरी बुझ बने है कौन बने माधवी पूरी बुझ बने इसके पहले कौन बने थे आप कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों इसके बाद है नागरिक उड़यन सुरक्षा या संजी बने हैं केंद्री प्रत्यक्ष करगोट यानि ह कि जिन आद्रिकष कौन बने हैं देखिये दोस्तु मैं आप बार बार बोर रहरा हूं जितने भी नएवनें हैं उसके ही क्लास चल रही है ठीक है कर एंट फिर की क्लास ही चाल रही है ठीक है नितिन गुपता जी है भारती विशिष्ट पहचान प्रधिकरान यानि कि यू आई डी आई के नए सीओ कौन बने है तो वह सौरब गर्गजी बने हैं कौन है सौरब गर्गजी बने हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिमिटेड यानि कि एच पी सील के है नया निजेशक पुसो कुमार जोसी जी बने है पुसो कुमार जोसी जी बने है देखे इसको ध्यान से देखते जाईएगा दोस्तों मैं इसलिए करा रहा हूं इसके बाद देखिए भार्दी पर्याटन विकास निगाम यानि कि आई टी डी सी के नया अद्धक्च कौन पात्रजी बने हैं कौन बने है दोराईएगा संबीत पात्रजी बने है ठीक है वीडियो को लाइक करते हूँ चलिएगा दोस्तों काफी इंपोर्टेट है आप सभी इतना महनत कर रहे हैं तो एक वीडियो को लाइक करते हूँ चलिएगा दोस्तों ठीक है लाइक करते आइल इंडिया लिमिटेड यानिकी ओईल के नये निदेसा कोन बने हैं UH जो और के नये निदेसक के रंजीत रत जी हैं ठिक thing राष्टि सपात निगम लिमिटेड यानिकी और आई इन एल के नये निदेसक बने है तो R ke निदेसक अतूल भर्ट जी बने है ठीक है इसके रबाद देखेंगे ग्रामिन व वद्धुती करन निगम यानि के बने विवेक कुमार देवांगन जी बने है ठीक है विश्वविद्यला अनुदान आयोग यानि कि यूजी के नए अध्यक्ष कौन बने है तो यूजी के नए अध्यक्ष है एम जगदिश कुमार जी ठीक है एम जगदिश कुमार जी उसके बाद है जवाला नेरू विश्वविद्यला यानि कि जी एन यू के कुलपति कौन ब पति बने हैं सांती स्री धुली पुरी पंडित वो कौन से क्रम के हैं तो तेरवे क्रम के हैं इसको नोट कर लिजेगा दोस्तों आपको जितने भी में कर आ रहा हूं बहुत ही इंपोर्टन कोस्चन है एक्जाम में आने के चांसे बहुत ज्यादा बढ़ जाती है जब आहला सीख नंए अध्यक्श कौन बने है तो दे जो कि दिद है निदी चिफबर जी है इसके बाद प्रसार भरतीय स्थे मन अग्रेल जी beginners JIM उनकर पुमार लगत ई को नोट कर užवाल इसको याद का लिजेगा यह काफी important exam में पूछ सकता है इसरो के जो नए अध्यक्ष है एस सोमनात है वो भी दसवे क्रम के इसको नोट का लिजेगा कौन से क्रम के हैं तो दसवे क्रम के हैं एस सोमनात जी ठीक है इसके बाद है रक्षा अनुसंधान एम विकास संगठन दिय नए अध्यक्षे जी सतीसुजस कई धिकन है इसको देख लिजिगे सतरे कैसे दीक्ष Reddit कैसे दिखते हैं तो रक्षा अनुसंधान है विकास संगठन जानी कि डियाडियों के नए अध्यक्षे Ыी जी सतीसुजस ठीक है इसके बाद देखेंगे आपका तर लडं भाज क है आयएर ठीक है विक्रम सारा वाई ईंत्रिप्ट्च केंद्र के नए निजिशक बने हैं इसके बाद है आपको भारती ऐसि के इसके कि ऑनिल खंञ यानि के आइवर्पिक संग यानि के आई ए या कि नए का अध्यक्ष जी बने हैं अंतराष्टी हाकी महा संग्यानी की एफ हाई एच के नए अध्यक्ष सेप अहमद जी बने हैं अंतराष्टी मुक्यबाजी संग्यानी की ए आई बी ए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं लवलीना बोर्गोहिन बने हैं कौन है लवलीना बोर्गोहिन भारती स्टे संख्यक मामलों के नए कबिनेट मंतरी कौन है तो देखे इसमिर्ती इरानी जो है इसमिर्ती इरानी अलपसंख्यक मामलों के नए कबिनेट मंतरी बने हैं इसके बाद देखेंगे अलपसंख्यक मामलों के नए कबिनेट मंतरी इसको नोट कर लिजेगा इसमिर्ती इरानी जी ह इसके बद नय इस पात्मंत्री कौन है तो नय इस पात्मंत्री जोती रादित्य सिंग्या जी है कौन है जोती रादित्य सिंग्या जी है अब देखिए यहाँ पर दिया गया है चित्र समेर ठीक है मैं आपको चित्र बार बार दिखा रहा हूँ इसकी बहुत मेनत लगी है इस कौन है दोहराईएगा हमारे सांथ सिंदे समभाजी सिवाजी बने हैं देखे दोस्तों काफी मेनत करते हैं आप सभी केलिए ठीक है तो वीडियो को सस्क्राइब करके रख लिजेगा ठीक है ऐसी डेक्स बड़ जारेती है और सांत ही all करके रख लिजीगा set को ठीक है जब भी मैं ऐसी related वीडियो करूँगा तो इसी आपको notification के माधम से मिल जाएगा और जितने भी नए बच्चे हैं जो अभी तक वीडियो को सस्क्राइब करके नहीं रखे हैं तो वीडियो को जल्द ही सस्क्राइब कर ले ठीक है छ उज्वल भूयाजी बने हैं ठीक है उज्वल भूयाजी बने हैं आप कमेंट में जरूर बताएगा इसका अंसर ठीक है आपके लिए प्रस्ण है आपको question दिया जाता ठीक है आज का question है आपका की उत्रखंड उच्चे न्याले के नए मुख्य नादिस कौन बने हैं तो यह वीपीन सांगी जी ठीक है मैं आपको आंसर ही बता देता हूं ठीक है आप कमेंट में इसका अंसर भी बताएगा कि उत्रखंड उच्चे न्याले के नए मुख्य नादिस कौन बने हैं तो वीपीन सांगी जी हैं एक और बात दोस्तों जो लोग cg व्यापाम या cg phc की तय करना चाहते हैं वह आप कमेंट में जरूर बताएं कौन कौन से एक्जाम की तयारी करना चाहते हैं ठीक है आज के लिए इतना ही दोस्तों अगर यह वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी या अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और सस्राइब करे रह हैं दोस्तों साथ ही बेलाइक गंटी को आल पर सेट कर लिजेगा और जो लोग ऐसे सी की तयारी करना चाहते हैं वह कमेंट में बताएं या व्यापम पेसी की तयारी करते हैं वह कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों चलिए ठीक है आज के लिए इतना ही दोस्तों